तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका दोबारा हमारे इस यूट्यूब चैनल पे, जो कि है आपका अपना Agriculture Students Academy. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं अपने नए टॉपिक के ऊपर, जो है Leader Bank Scheme, कब इस्टेब्लिश हुआ था, कैसे वो फोर्स में आया और उसके कुछ फेजेस जानेंगे, कैसे वो वर्क करता है और उसके कुछ एडवांटेज थोड़े बहुत। फ्रेंड्स, पिछले लेक्चर में जो मैंने आपको <clears throat> किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में बताया था, उसके benefits क्या होते हैं, वो कैसे काम करता है, क्यों उसको फोर्स में लाया गया था, फिर यूनिट कॉस्ट क्या होता है, ये सब मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था। मैं रिक्वेस्ट करूँगा एक बार जाके प्लीज़ हमारा प्रीवियस वीडियो लेक्चर देख लें, ताकि आपको ये वीडियो समझने में आसानी हो। सब एक से एक लिंक है ताकि आपको ईजी हो समझ, समझने में, इसलिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप प्रीवियस वीडियो देख लिया करें। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। पहला लेक्चर जैसे मैंने बताया फ्रेंड्स, Leader Bank Scheme के बारे में है। <clears throat> इसमें जो भी पॉइंट्स मैं बताऊंगा उसके ऊपर प्लीज़ ध्यान रखिएगा, क्योंकि वो कहीं ना कहीं अगर आपको समझ में ना आया तो जैसे आपको पता ही है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, वरना Telegram group पे आप डाउट पूछ सकते हैं हम लोग का, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। तो फ्रेंड्स, इसमें पहला टॉपिक ये है कि ये जो स्टार्ट जो हुआ था इसका हिस्ट्री, उसके बारे में पहले कुछ बता दिया करूँ मैं आपको। जो स्टडी ग्रुप था, ठीक है, उन्होंने नेशनल क्रेडिट काउंसिल को अपॉइंट किया था 1969 में, ठीक है। वो भी किसके under? Professor doc D R Gadgil के अंडर, वो उस समय चेयरमैनशिप में थे, ठीक है। उनके ही रिकमेंडेशन पे ये सर्विस एरिया अप्रोच का फॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। जो जनरली ये ध्यान रखती थी कि क्रेडिट किसी भी लोन, किसी भी फार्मर को या इंडिविजुअल को लोन देने का प्रोसेस, प्लान, क्राइटेरियाज क्या-क्या होंगे, वो सर्विस एरिया अप्रोच ही डिसाइड करती थी, ठीक है। साथ ही साथ वो ये भी देखती थी कि फाइनेंशियल स्ट्रक्चर को कैसे डेवलप कर सकते हैं, ठीक। ये तो पहला पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट पे आते हैं। उसी साल 1969 में आरबीआई ने श्री एफ के एफ नरीमन को अपॉइंट किया था, ठीक है। इसके कमेटी को अपॉइंट किया था जिसके हेड थे ये, ठीक है, इसलिए इनके नाम पे ही कमेटी का नाम रखा गया था। इनका सिंपली यही काम था फ्रेंड, जो हमारे प्रोफेसर गाडगिल स्टडी ग्रुप था, जो उनका ग्रुप था, उन्होंने जो भी रिकमेंडेशन दिए हैं सर्विस एरिया अप्रोच को लेके, उसको एग्जामिन करना, उसके बारे में छानबीन करना कि ये सही से काम कर रही है कि नहीं, ये सही है कि नहीं, ये किस हद तक सही है, ये सब एग्जामिन करना इस श्री एफ के एफ के एफ नरीमन का, नरीमन के कमेटी का पर्पस था। स्टैब्लिश इसलिए किया गया था आरबीआई द्वारा 1969 में, ठीक है। जो फ्रेंड्स नरीमन कमेटी थी उसका ये भी काम था कि जो भी गेडल कमेटी ने सर्विस एरिया अप्रोच बनाया है या रिकमेंड किया है, ठीक है, उसका फॉर्मुलेशन कैसे होता है, ठीक है, और साथ ही साथ ये भी देखना कि lead bank scheme कैसे काम करता है। सर्विस एरिया अप्रोच के अंडर ही आता है फ्रेंड्स आपका lead bank scheme, तो इस बात का ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है ये है फ्रेंड्स कि आरबीआई ने जब ये सब छानबीन हो गई थी अच्छी तरह से Shri F K F Nariman committee द्वारा, उन्होंने जब अच्छी तरह से रिपोर्ट प्रेजेंट किया आरबीआई की के ऊपर कि एडवांटेज ज़्यादा है ज़्यादा है इस कमेटी में, डिसएडवांटेज कम है, इन्होंने जो भी रिकमेंड किया था lead bank scheme के बारे में वो सब सच है। तो आरबीआई आरबीआई ने नरमन्स कमेटी के रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट कर लिया था lead bank scheme के नाम से, ठीक है, जो कि काम करना स्टार्ट किया था उन्होंने 1969 से। साल दिया हुआ फ्रेंड्स, डेट उस समय पता नहीं था इसलिए मैंने मेंशन नहीं किया है, क्लियर नहीं है कि किस साल और किस महीने और किस दिन हुआ था, सिर्फ ईयर याद है 1969। ओके, इस स्कीम के अंडर फ्रेंड्स, lead bank scheme के अंदर कुछ स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट को आ, कुछ स्पेसिफिक बैंक को कुछ स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट अलॉट किए जाए गए थे, ठीक है, जिसमें उनका ये रोल था कि वो ये आइडेंटिफाई करें कि उस एरिया का क्रेडिट फैसिलिटी में कितना पोटेंशियल है, या उसके बैंकिंग एरिया जो भी डिस्ट्रीब्यूट किए हैं उसके बैंक में कितना पोटेंशियल है लोन देने का या लोन लेने का, ठीक है, या उसको एक्सपैंड करने का, उसके क्रेडिट फैसिलिटीज़ को। बस lead bank scheme का ये एक काम था। दूसरा काम ये भी था फ्रेंड्स कि वो ये भी देखता था, लीडर lead Bank scheme ये भी देखता था कि लीडिंग बैंक जो भी है कमर्शियल बैंक के अमोंग डिस्ट्रिक्ट में, इसका मतलब हुआ कि जिसके पास ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ ब्रांचेज होंगे डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, उस कमर्शियल बैंक को, उसमें क्या होता है, लीडर बैंक जो है उसमें एक एक्ट करता है एज अ कॉन्सोलिटियम, ठीक है। इस टर्म का मतलब ना पता हो तो मैं बता दूँ, इसका मतलब होता है संघ, यानी कि एसोसिएशन ऑफ टू और मोर इंडिविजुअल कंपनी, ऑर्गेनाइजेशन और एक्सेट्रा, ठीक है। संगठन होता है, कुछ दो लोगों का हो सकता है, वो ग्रुप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का होता है, ग्रुप ऑफ कंपनीज का हो सकता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है, ताकि वो एक दूसरे से कोऑर्डिनेट कर सकें ईजिली। साथ ही साथ जो भी आपके क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस हैं, यहाँ बैंक के बारे में ही बात हो रहा है, जो भी क्रेडिट इंस्टीट्यूशन है जो डिस्ट्रिक्ट में अलॉट किए गए हैं, वो डेवलपमेंट फैसिलिटीज़ कैसा हो रहा है क्रेडिट में, इस बात का ध्यान रखें। ओके, तो सिंपली फ्रेंड्स ये ध्यान रखता था कि जो भी क्रेडिट फैसिलिटीज़ है उसका जो डेवलपमेंट है वो किस तरह हो रहा है बैंकिंग सेक्टर्स में, उस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में जो भी अलॉट किया गया है, ठीक है, lead bank scheme द्वारा। अब फ्रेंड्स इसके एक्टिविटीज़ जानते हैं lead bank scheme के, ठीक है।
जो कि दो इंपॉर्टेंट फेजेस में डिवाइडेड हैं। पहला फेज है friend survey of the lead district and second phase है आपका प्रिपरेशन ऑफ क्रेडिट प्लान्स। ठीक है, पहला फेज में ये तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, प्लीज़ इसे मार्क कर लीजिए। पहला पॉइंट ये है कि surveying the potential area for banking in the district, मतलब इसका ये काम था कि बैंकिंग एरिया में कौन सा ऐसा बैंक्स है जो या उसका कितना पोटेंशियल है उस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में, ये उसका काम था देखना। सेकंड पॉइंट ये फ्रेंड्स कि जो भी एग्जामिनिंग अवेलेबल थे मार्केट फैसिलिटीज़ के लिए एग्रीकल्चर सेक्टर्स में, उनको साथ ही साथ इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स या फिर क्रेडिट मार्केटिंग के साथ जोड़ने का काम भी ये करते थे। ठीक है, Leader Bank Scheme. ठीक है, थर्ड पॉइंट ये friends, cooperating among different bank in opening new bank branches, मतलब कि नया से नया कोशिश करते हुए ब्रांच खोलने का बैंक का, जिसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा ईजी या बर्डन कम हो जाए दूसरे बैंक, बैंक के ब्रांचेस पे। ठीक है, सीधी सी बात है, एक दिन में अगर इंसान एक लकड़ी का कोई भी मटेरियल बना देता है एक दिन में, तो दो इंसान आधे दिन में बना देंगे, दो इंडिविजुअल, तीन चार इंडिविजुअल उससे और कम टाइम में। तो जितने ज़्यादा ब्रांचेस होंगे उतने ज़्यादा वर्क जो है डिस्ट्रीब्यूट होंगे और उसका जो पोटेंशियल होगा और डिस्ट्रिक्ट का जो बैंकिंग या कह सकते हो क्रेडिट का जो पोटेंशियल होगा वो ऑब्वियस बात है इंक्रीज़ करेगा। यही इसका मेन मोटिव था। सेकेंड फेज में friend preparation of credit plan, जो भी आरबीआई इस बैंक को जो इस्टेब्लिश किया था Leader Bank Scheme को, उसके क्या प्लान्स थे जिसकी वजह से उसने बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट किया। पहला पॉइंट ये फ्रेंड कि disburse loan to increase the productivity of land in agriculture and allied activity so as to increase the income level. सही बात है, फार्मर्स को अगर सही टाइम पर लोन मिलेगा तो वो ईजिली किसी भी प्रोडक्टिविटी हो, इक्विपमेंट मैनेजमेंट हो या कोई भी अदर वर्क में उनका डेवलपमेंट ग्रोथ ईजिली हो पाएगा। ठीक है, ये यही बताया गया है, वो चाहे आपका एग्रीकल्चर सेक्टर हो या उससे जुड़े हुए एलाइड एक्टिविटीज़ या सेक्टर्स हो। ठीक है, साथ ही साथ वो इनकम भी इंक्रीज़ करेगा, ऑब्वियस बात है, अगर प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ करेगा तो फार्मर का इनकम तो मंथली या एनुअली जो आपका हो वो इंक्रीज़ करेगा ही। सेकंड पॉइंट ये है फ्रेंड्स कि ये ज़्यादा से ज़्यादा क्रेडिट देता था वीकर सेक्शंस को, ठीक है, लोन देता था वीकर सेक्शन को, ताकि जो भी प्रोडक्टिव पर्पस है, जो भी प्रोडक्टिव पर्पस के लिए लोन ले रहा है वो अपना डेवलपमेंट कर सके और अपना इनकम जनरेशन जो है उसको थोड़ा इंक्रीज़ कर सके। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज तक के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन हिट कर दीजिए और लाइक का बटन ज़रूर हिट करें। साथ ही आज ज़रूर बताएँ कि ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में, और कोई भी डाउट हो इस लेक्चर को रिलेटेड तो आप मुझे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं कॉन्टैक्ट नंबर या Telegram group अपना शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज़ जाके विजिट करें और कोई डाउट हो तो पूछिए। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए सी या टाटा बाय बाय।